नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। चीन के साथ लगती 3500 किलोमीटर लंबी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तैनात सशस्त्र बलों को चीन के किसी भी आक्रामक वार्ता का मुंह तोड़ जवाब देने की पूरी आज़ादी दे दी गई है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की शीर्ष सैन्य अधिकारियों के साथ लद्दाख में हालात पर उच्च स्तरीय बैठक के बाद सूत्रों ने यह जानकारी दी। बता दें कि बीते सोमवार को लद्दाख के कगलान घाटी में हुए हिंसक झड़प के बाद से तनाव बढ़ गया है। रक्षा मंत्री के इस बैठक में प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत, सेना प्रमुख एम एम नरवणे, नौसेना प्रमुख और वायुसेना प्रमुख ने हिस्सा लिया। राजनाथ सिंह ने शीर्ष सैन्य अधिकारियों को जमीनी सीमा, हवाई क्षेत्र और राजनीति समुद्री मार्गों में चीन की गतिविधियों पर कड़ी नज़र रखने का निर्देश और चीनी सैनिकों के किसी भी दुस्साहस का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए सख्त रुख अपनाने को कहा है। झारखंड मौसम विभाग के पूर्वानुमान के तहत 22 से 27 जून तक रांची समेत आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे। 22 जून को गरज के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। 23 जून को हल्की बारिश व 24 जून को गरज के साथ एक दो बार हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी, जबकि 25 जून को गरज या बारिश होने की संभावना है। शिक्षकों के ट्रांसफर के लिए विद्यालयों को जोन में बांटने का प्रस्ताव। शिक्षकों को स्थानांतरण के लिए विद्यालयों को जोन में बांटने का प्रस्ताव हुआ है। विद्यालयों के जोन निर्धारण का सत्यापन संबंधित प्रखंड के सीओ से कराया जाएगा। डीईओ मिथिलेश कुमार सिन्हा ने बताया कि उपायुक्त के निर्देश के अनुरूप विद्यालय के जोन निर्धारण के पूर्व सीओ कार्यालय से इसका सत्यापन कराया जाए। आपको बता दें कि नियमावली के अनुरूप शिक्षक का ट्रांसफर के लिए जिले के सभी विद्यालयों को पाँच जोन में बांटा गया है। झारखंड में आज सत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से तेरह, देवघर ग्यारह, गोड्डा सात, गुमला सात, बोकारो सात, गिरिडीह छः, धनबाद पाँच, हजारीबाग चार, रांची दो, रामगढ़ दो, कोडरमा दो, पश्चिमी सिंहभूम दो, खूंटी एक, साहेबगंज से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या दो हज़ार सत्ताईस से बढ़कर दो हज़ार संतानवे हो गई, जबकि चौदह सौ छः लोग स्वस्थ हुए और ग्यारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चार लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ दस है, जबकि दो लाख सैंतीस हज़ार दो सौ बावन लोग स्वस्थ हुए और तेरह हज़ार सात सौ तीन की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस पूर्वी सिंहभूम एक सौ तिहत्तर, सिमडेगा एक सौ नौ, कोडरमा इक्यानवे, रांची चौवन, गुमला सैंतालीस, हजारीबाग चौवालीस, पश्चिमी सिंहभूम इकतीस, रामगढ़ उनतीस, गढ़वा ग्यारह, सरायकेला तेरह, लोहरदगा ग्यारह, चतरा ग्यारह, बोकारो सात, साहिबगंज एक, पाकुड़ जीरो, खूंटी एक, गोड्डा सात, देवघर ग्यारह, दुमका जीरो, पलामू एक, धनबाद दस, गिरिडीह बारह, लातेहार आठ, जामताड़ा आठ हैं।
निजी स्कूल फीस मुद्दे पर आंदोलन करेगा अभिभावक संघ। शिक्षा मंत्री के आदेश के बाद भी लॉकडाउन की अवधि में अभिभावकों को फीस में राहत नहीं दिए जाने पर झारखंड अभिभावक संघ ने राज्य स्तरीय आंदोलन का ऐलान किया है। संघ के अनुसार स्कूल प्रबंधन अभिभावकों पर लगातार फीस भुगतान के लिए दबाव कर रहे हैं, इसलिए संघ ने नो स्कूल नो फीस अभियान चलाएगा। उधर शिक्षा मंत्री ने संघ को आश्वस्त किया है कि वे इस मामले में चिंतित हैं और स्वयं निगरानी कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री ने बताया कि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को फीस के मुद्दे पर उचित परामर्श के लिए विधि विभाग को फाइल भेजी गई है, जो स्वीकृति मिलते ही फीस संबंधी अधिसूचना जारी की जाएगी। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर राज्यपाल ने अपने परिवार के साथ योग। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 पर झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने रविवार को राज्य भवन में अपने परिवार के साथ योग किया। इस दौरान प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्रियों अर्जुन मुंडा एवं रघुवर दास ने भी अपने अपने घरों में योगाभ्यास किया। राज्यपाल ने छात्रों को जीवनचर्या में योग एवं व्यायाम अपनाने और नकारात्मक से बचने की सलाह दी। ट्रेन और बस चलाने की मांग। चैम्बर की कार्यकारिणी की बैठक कुणाल की अध्यक्षता में हुई। इसमें लॉकडाउन के दौरान प्रभावित आर्थिक गतिविधियों पर चर्चा की गई। चैम्बर अध्यक्ष ने बंद पड़े सेक्टर की दुकानों को खोलने के लिए सरकार से अनुरोध किया, साथ ही गाड़ियों और लोकल ट्रेन के संचालन की मांग की। जे टेट परीक्षा पास अभ्यर्थी शिक्षक बहाली को लेकर विधायक से की मुलाकात। जे टेट परीक्षा पास अभ्यर्थी शिक्षक बहाली प्रक्रिया शुरू करने के लिए रामगढ़ विधायक ममता देवी से मिले। जे टेट उत्तीर्ण शिक्षक बहाली मोर्चा 2016 के सदस्यों ने कहा कि सरकार उनके योग्यता को बर्बाद कर रही है। उन्होंने कहा कि जे टेट के प्रमाण पत्र की वैधता पाँच वर्ष तक रहती है, इसमें से अढ़ाई वर्ष बीत चुके हैं। अगर अब भी सरकार शिक्षक बहाली प्रक्रिया शुरू नहीं करती है तो कई अभ्यर्थियों के उम्र खत्म हो जाएंगे। उधर विधायक ममता देवी ने उन्हें आश्वस्त किया कि वे जल्द ही मुद्दे पर मुख्यमंत्री hemant Soren से बात करेंगी। बिरसा जैविक उद्यान देश के दस बेहतरीन चिड़ियाघरों में सम्मिलित। ओरमांझी स्थित भगवान बिरसा जैविक उद्यान को देश के दस बेहतरीन चिड़ियाघरों में सम्मिलित किया गया है। अब इस चिड़ियाघर को विश्व स्तर पर विकसित किया जाएगा। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण ने राज्य के प्रधान मुख्य वन संरक्षक पी के वर्मा को यह जानकारी दी।
मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत शहरी श्रमिकों को मिलेगा रोजगार, नहीं तो बेरोजगारी भत्ता। झारखंड के शहरों में रहने वाले श्रमिकों को भी साल में 100 दिन रोजगार की गारंटी मिलेगी। सरकार के रोजगार नहीं उपलब्ध करा सकने पर बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। संक्रमण काल में रोजी पर मार से निपटने के लिए शहरी मजदूरों के लिए राज्य सरकार जल्द ही मुख्यमंत्री श्रमिक योजना लॉन्च करने जा रही है। आपको बता दें कि 18 साल से अधिक उम्र के वयस्क काम मांग सकेंगे। आवेदन के 15 दिनों के भीतर अकुशल श्रमिक को काम उपलब्ध कराना होगा। सरकार एजेंसियों या नगर निकायों के काम नहीं दे पाने पर 15 दिनों के बाद बेरोजगारी भत्ता देने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। प्रधानमंत्री की नज़र झारखंड की जमीन और भू संपदा पर। कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैश्विक महामारी संकट काल को भी अवसर में बदलने की बात की थी, लेकिन इस बात का अंदाज किसी को नहीं था कि जब पूरी दुनिया में आर्थिक गतिविधि ठप है, वैसे समय में ही कोल ब्लॉक नीलामी के नाम पर जमीन पर कब्जा कर अपने उद्योगपतियों को सौंप दिए जाएगा और इसे अवसर का नाम दिया जाएगा। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता आलोक दुबे ने कहा कि आज महाराष्ट्र और गुजरात के पूंजीपतियों के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की नज़र झारखंड की जमीन और भू संपदा पर लग चुकी है। योग प्रतियोगिताओं में गोल्ड मेडल हासिल कर धनबाद का नाम रोशन की दीपशिखा। धनबाद पूर्वी टुंडी स्थित मैरनवाटांड़ पंचायत के मुखिया सह भाजपा नेता विपिन बिहारी की 15 वर्षीय पुत्री दीपशिखा इन दिनों अपने योग कला से अपने परिजनों समेत पूरे टुंडी का नाम रोशन कर रही है। धनबाद पब्लिक स्कूल की दसवीं की छात्रा दीपशिखा ने अपने छः वर्षों के योगाभ्यास से अपने योग शिक्षक के दिशा निर्देश पर विद्यालय की ओर से योग की हर एक विद्या में विभिन्न प्रदेशों तथा जोनल प्रतियोगिताओं में भाग लेकर अब तक 18 स्वर्ण, 13 रजत एवं 7 कांस्य पदक जीत चुकी है। राशन की चोरी व कमी का हिसाब मिला। जन वितरण प्रणाली के लाभुकों को अनाज व अन्य खाद्य सामग्री कम मिलने की शिकायत पुरानी है। यह सबको पता है कि यदि किसी लाभुक को 35 केजी चावल मिलता है तो उसे असल में 30 से 32 केजी ही दिया जाता है। इसे लेकर कुछ शुद्धि लाभुकों के साथ पीडीएस दुकानदारों की अक्सर झड़प भी होती रहती है। दरअसल पीडीएस दुकानदारों द्वारा राशन कम देने का मुख्य कारण खाद्य आपूर्ति विभाग के द्वारा सही वजन से अनाज नहीं दे पाना है, जबकि विभाग के मंत्री, सचिव व अन्य अधिकारियों हमेशा सही वजन में अनाज देने की बात करते हैं, पर ऐसा होता नहीं है।
रांची के पशुपालक कृषकों को केसीसी मिलेगा। रांची जिला के सभी प्रखंडों के लिए दुधारू मवेशी पशुपालक कृषकों जो गव्य विकास द्वारा संचालित दुधारू मवेशी वितरण कार्यक्रम से लाभान्वित हैं तथा झारखंड मिल्क फेडरेशन द्वारा ग्रामीण स्तर पर संचालित दुग्ध संग्रह केंद्र पर दुग्ध बिक्री करते हैं, ऐसे लाभुकों को किसान क्रेडिट कार्ड दिया जाना है। इच्छुक पशुपालक केसीसी के लिए बाईस छः दो हज़ार बीस से पाँच सात दो हज़ार बीस तक अपना आवेदन दे सकते हैं। सस्ता सामान दिलाने के नाम पर 48 लाख ले भागे दो आरोपी। कोकर चौक स्थित सैनिटरी दुकान के संचालक रमेश अग्रवाल व उसके दोस्त द्वारा व्यवसायी विनोद का 48 लाख रुपए इरवा के मेदांता के समीप रहने वाले सोनू जायसवाल सहित दो आरोपी लेकर फरार हो गए। इस संबंध में रमेश अग्रवाल के बयान पर सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। झांसा में लेकर उड़ा लिए रुपए रमेश अग्रवाल ने प्राथमिकी को बताया है कि लॉकडाउन के पहले इरवा निवासी सोनू जायसवाल उसकी दुकान पर आया और सैनिटरी का कुछ सामान लेने की बात की। बातचीत के क्रम में उसने कहा कि वह कोलकाता से काफ़ी सस्ते में दवा और सैनिटरी का सामान दिला सकता है। मॉडल स्कूल के लिए जमा आवेदन की होगी समीक्षा। राज्य के नवासी मॉडल विद्यालयों में नामांकन प्रवेश परीक्षा के लिए फॉर्म कल तक जमा होगा। विद्यार्थी जैक की वेबसाइट से फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म संबंधित प्रखंड के प्रखंड शिक्षा प्रसार प्राधिकारी कार्यालय में जमा होगा। जैक सचिव महीप कुमार सिंह ने बताया कि मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए जमा आवेदन की समीक्षा की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस संबंध में जल्द ही सभी जिला से रिपोर्ट मांगी जाएगी। झारखंड में बारिश के कारण नहीं दिखा सूर्य ग्रहण। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के दिन रविवार को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगा, लेकिन झारखंड में बादल और बारिश के कारण लोग इसका नज़ारा नहीं देख पाए। देश के अधिकांश हिस्सों में खंड सूर्य ग्रहण दिखा गया। सूर्य ग्रहण दिन दस बजकर अठारह मिनट में शुरू हो गया था, जिसका सामान्य दिन दो बजकर तीस मिनट में हुआ। यह ग्रहण चार घंटे बाईस मिनट तक रहा। वहीं खंड सूर्य ग्रहण का प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट हुआ। कोल ब्लॉक नीलामी को लेकर सर्वदलीय बैठक बुलाए सीएम। राज्य सरकार ने केंद्र सरकार द्वारा झारखंड के कोल ब्लॉक की नीलामी को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। इधर इसे लेकर निर्दलीय विधायक सरजू राय ने सरकार की प्रशंसा की है। श्री सरजू राय ने कहा है कि सरकार का यह कदम राज्य हित में है, इसको केंद्र और राज्य के बीच किसी राजनीतिक रंग से नहीं दिखा जाना चाहिए। यह जनहित व राज्य के अधिकार का मामला है। श्री राय ने मुख्यमंत्री hemant Soren को सलाह दी है कि वह इस मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक बुलाए। उन्होंने कहा कि यह राज्य के राजस्व में हिस्सेदारी से लेकर पर्यावरण और मुआवजा का मामला है।
धान खरीद घोटाला का आरोपी बना कोऑपरेटिव बैंक का निदेशक। धान खरीद घोटाले के आरोपी सुधीर कुमार सिंह कोऑपरेटिव बैंक के नॉमिनेटेड निदेशक हैं। यही नहीं, उन्हें महिला के लिए आरक्षित सीट पर नॉमिनेटेड किया गया है। वह कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष के करीब बताए जाते हैं। राज्य सरकार के आदेश के आलोक में वित्तीय वर्ष 2015-16 में देवघर जिले में हुए धान खरीद घोटालों में प्राथमिकी दर्ज हुई थी। देवघर जिले में हुए 2.53 करोड़ रुपए के धान खरीद घोटालों में कुल 26 पैक्स के अध्यक्षों को आरोपी बनाया गया था। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 वीडियो मिलते रहेंगे। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.